हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आपका हमारे अनुरागलेब 3M योट्यूब चैनल में हार्दिक स्वगत है फ्रेंट साज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सल में आगर हमारे पास में कुछ पैरामीटर्स जाहे दिये गए हैं और इनके हिसाब से हमको अपने employees की category find out करनी है तो हम इस problem को कैसे solve करेंगे इस वीडियो को बीना skip की आंदा तक देखते रहें गाई चलते हैं equal to का function डालेंगे इस देंगे tap देंगे and का function डालेंगे tap देंगे गाईज और यहाँ पे गाईज हम चाहते हैं कि जो हमारी sales है वो greater than equal to हो 15,000 के कॉमा देंगे गाईज और इसके बाद में c2 को select कर लेंगे गाईज और c2 को कहेंगे कि यह greater than हो या equal to हो 90 के तो कॉमा देंगे और d2 को select कर लेंगे इसको कहेंगे यह greater than equal to हो 3 के इसके बाद में bracket बंद कर देंगे कॉमा देंगे और कहेंगे कि अगर ऐसा हो तो वो top पर फार्मर में count हो inverted कॉमा के अंदर top पर फार्मर डाल देंगे inverted कॉमा बंद कर देंगे कॉमा देंगे and देंगे और गाईज इसके बाद में हम दोबारा से एंड का प्लियो करने वाले हैं बीटू वाली सेल को सेलेक्ट कर लेंगे ग्रेटर दैन इक्वल टू का साइन देंगे और इसको कहेंगे कि ये अगर दस हजार से बड़ा हो या बराबर हो C2 जो हो वो 80 से बड़ा हो या बराबर हो और D2 जो है वो 2 से बड़ा हो या बराबर हो तो ब्रैकेट बंद कर देंगे कॉमा देंगे कहेंगे कि ये हाई परफॉर्मर है इनवर्टेट कॉमा बंद कर देंगे कॉमा देंगे गाईज और इसके बाद में True Type पर देंगे, कॉमा देंगे, Inverted कॉमा देंगे और Inverted कॉमा में Guys, Moderate Performance टाइप कर देंगे, Inverted कॉमा बंद कर देंगे और इसके बाद में Guys, हम Enter पे Hit करेंगे आप जैसे ही Enter पे Hit करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके Salesman की Category Set हो चुकी है तो आप यहाँ पे अपनी Sell Labs को Copy करके, Scroll Down कर देंगे और आप देखेंगे कि बाद की के लोग हैं, उनकी भी Sales की Performance आ चुकी है तो इस प्रकार से आप इस Function का Use अपने Data में कर सकते हैं और यह मालूम कर सकते हैं कि उनकी Sales Performance के हिसाब से उनकी Category क्या है तो दोस्तों यह वीडियो आप कैसा लगा इस वीडियो के अंत में कमेंट करके जरूर बताएगा और इसी टाइप के टेकनिकल वीडियो देखने के लिए आप हमारे Unrock Lab 3M YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ आपके कमेंट हमारे लिए बहुत महत्यपूर है तो क्रपया कमेंट करना ना भूलें धन्यवाद